तो ये आज का एक छोटा सा ऑर्डर है। DPG 500 सौ एम एल है, फिर यहाँ पे गैलेक्सोलाइट 500 सौ एम एल है। गैलेक्सोलाइट जो परफ्यूम में लॉन्ग लास्टिंग के लिए और अत्तर को गाढ़ा करने के लिए यूज़ होता है वो है। इसका बहुत ही लाइट मस्की टोन रहता है। और डीपीजी बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या काम करता है, तो भाई डीपीजी अपने परफ्यूम को ऑयली बनाता है, उसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट्स है उनको एक दूसरे के साथ मिक्स करने में मदद करता है और परफ्यूम की स्प्रेडिंग में भी हेल्प करता है। और अत्तर में भी डीपीजी थोड़ा बहुत यूज होता है, क्योंकि आप सिर्फ कंपाउंड को एज अत्तर यूज़ नहीं कर सकते, तो उसको अत्तर में कन्वर्ट करने के लिए डीपीजी का यूज़ करना पड़ता है। और कोई फिक्सेटिव डाल सकते हो, जैसे कि गैलेक्सोलाइड है, यहाँ पे भी है दो गैलेक्सोलाइड है, फिर यहाँ पे टोनालाइड है, ये भी एक तरह का फिक्सेटिव है। इसका जो टोन रहता है वो बहुत ही पाउडरी और मस्की टोन रहता है। और फिर यहाँ पे एक तीसरा फिक्सेटिव है I S O E super, इसका जो टोन रहता है वो अम्बरी वुडी टाइप का रहता है, जैसे कि एम्ब्रोक्सन का रहता है ना, वो एम्ब्रोक्सन से भी ज़्यादा इफेक्टिव I S O E super रहता है। भले ही एम्ब्रोक्सन प्रीमियम और महंगा फिक्सेटिव है, लेकिन I S O E super का जो टोन रहता है वो बहुत बढ़िया रहता है। आप वुडी टाइप के परफ्यूम के अंदर I S O E super use कर सकते हो। जैसे कि अब मेरे पास क्रीड है, तो क्रीड के अंदर भी पंद्रह से पच्चीस परसेंट तक I S O E super का टोन रहता ही है। फिर यहाँ पे ऊद है हंड्रेड एम एल, ओके, जो कंपाउंड रहता है वही है। इन सब के अंदर आप अगर डीपीजी और फिक्सेटिव डालोगे तो अत्तर बन जाएगा, और अगर अल्कोहल डाल दोगे तो स्प्रे बन जाएगा। फिर यहाँ पे क्रीड एवेंटस के जो कॉपी आते हैं, वैसे क्रीड के दो ऑयल है। यहाँ पे एक खस आता है ना, वो है जो वेटिवेयर बोलते हैं, वो खस जो नेचुरल आता है वो अपना ग्रीन कलर का आता है, और सिंथेटिक जनरली येलो टोन में ही रहता है। तो इस छोटा सा आज का एक ऑर्डर था, ये आज पैक होकर डिस्पैच हो जाएगा। अगर इन सब का मेकिंग फार्मूला डिटेल में चाहिए तो मेरी YouTube चैनल पे वीडियो है इसका, तो वो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। अगर आपको कोई मटेरियल चाहिए तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपको ऑल ओवर इंडिया में होम डिलीवरी हो जाएगा।